JAI JANSHAKTI से मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल निमेश आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, लोन ना चुकाने वालों बड़ी खुशखबरी, अब नहीं देना इनका एक भी रुपया वापस। तो आज मैं आपसे इसी के बारे में बातचीत करने वाला हूँ, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें, कहीं से वीडियो को स्किप ना करें। माय डियर फ्रेंड, जैसा कि आपको पता होगा, अब से दो तीन महीने पहले किस तरीके से ये लोन एप्लीकेशन वाले आपको डराते थे, आपके साथ में उत्पीड़न करते थे, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप लोगों को हो रही थी, ये बात आप भली भांति जानते हैं। तो पिछले डेढ़ साल से हम लगातार आपको जागरूक करते आ रहे हैं, हम आपको अवेयर करते आ रहे हैं और हमारी अवेयरनेस का आज ये नतीजा है कि इन कंपनियों का लगभग सुपड़ा साफ हो गया है पूरे तरीके से। तो माय डियर फ्रेंड्स, अब मेरे पास में आप लोगों के कुछ ईमेल्स ऐसे आ रहे हैं जिनमें बताया जा रहा है कि सर ये जो लोन एप्लीकेशन वाले जो हमें पहले कॉल्स करते थे, अब लगातार उसी प्रक्रिया को आ, अपनाने लगे हैं, अब लगातार हमसे ये पैसा मांग रहे हैं। इनका कहना है हमारी जो कंपनीज़ हैं वो आरबीआई से ऑथराइज्ड हो गई हैं, हमारी जो एप्ली ये जो एप्लीकेशन है अब ये ऑथराइज्ड है, आप इमीडिएट पैसा वापस करें अन्यथा आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो जाएगी। तो देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट रूप से बता देता हूँ, आपको पता होगा जब इन लोन एप्लीकेशंस का आतंक चल रहा था उसके बाद लगातार पुलिस इन पर छापेमारी कर रही थी, ये बात आप भली भांति जानते हैं। उनमें से बहुत सारी लोन एप्लीकेशंस के नाम भी आए थे जो कि प्रॉपर तरीके से बैन हो गई थी। देखिए, मैं आपको बता दूं, आपके जो मन में डाउट है किस एप्लीकेशन को पैसा दें या किसको ना दें, देखिए आप एक बात ध्यान रखिएगा, जिस कंपनी ने आपको पैसा दिया है, जो आरबीआई ऑथराइज्ड है, जो एनबीएफसी ऑथराइज्ड है, देखिए वो तो आपसे पैसा रिटर्न लेने के लिए पूरे प्रयास करेगी, पूरा अपना दमखम लगाएगी, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन जिसको आरबीआई ने अथॉरिटी नहीं दी है लोन देने की, जिसको किसी प्रकार की कोई अथॉरिटी नहीं है, देखिए ऐसे एप्लीकेशन वालों को आपको एक भी रुपया वापस नहीं करना है, क्योंकि वह आरबीआई से ऑथराइज्ड नहीं है और उन्हें लोन देने का कोई भी अधिकार नहीं है। समझ रहे हैं ना? तो अब आप समझ गए किनको पैसा वापस करना है, किनको नहीं करना है। अब बहुत सारे लोगों के मन में ये ख्याल आएगा कि सर हम ये कैसे पता करें कि ये जो एप्लीकेशन है ये आरबीआई से ऑथराइज्ड है। देखिए आप एक काम कीजिए, जैसे कि आप लोग इन लोन एप्लीकेशन वालों के ए, सारे सिस्टम को देखते हैं तो इनसे लोन एग्रीमेंट लेटर मांगिए, वहाँ पे आपको लिखा होगा कि किस एनबीएफसी के द्वारा आती है। आप उस एनबीएफसी का नाम चेक करें, अच्छे तरीके से पढ़ें आरबीआई की वेबसाइट पे जाकर के, अगर वो आरबीआई से रजिस्टर्ड एनबीएफसी है तो आप उस एनबीएफसी को मेल करें जो भी आपके पास में एविडेंस है उत्पीड़न के जिसने आपके साथ में गलत किया है, और एनबीएफसी आपको प्रॉपर तरीके से हेल्प करेगी। अगर हेल्प नहीं करती है फिर आप कंज्यूमर फोरम में जा सकते हैं उनकी पॉलिसीज़ को लेकर के, सारी चीज़ों को लेकर के। और जो एनबीएफसी रजिस्टर्ड नहीं शो कर रही, जिनका कोई अस्तित्व नहीं दिखा रहा, तो देखिए उनको तो आप एक साइड छोड़ दीजिए, उनका कोई भी व्यक्ति बिल्कुल ना डरे, ठीक है। उनका चाहे कितना ही कॉल कर ले, चाहे कुछ भी कर ले, उनको आप इग्नोर करें। और ज़्यादा ही अगर बदतमीजी करते हैं कॉल करके तो इमीडिएटली पुलिस स्टेशन में जाकर के शिकायत दर्ज करें। पुलिस स्टेशन में अगर कोई नहीं सुनता है तो आप एसएसपी ऑफिस में भी जाकर के शिकायत दर्ज करा सकते हैं, इमीडिएट आपकी सुनवाई होगी। अगर वहाँ पर भी किसी प्रकार की सुनवाई ना हो तो देखिए सोशल मीडिया पर आप लोग देखते होंगे ट्विटर हैंडल है, तो उनके जो ट्विटर हैंडल्स हैं उनको लेकर के भी आप लोग कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं, लिख सकते हैं अपनी समस्या उनको, ठीक है, डायरेक्टली। तो गाइज़ आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। अब आप समझ गए होंगे कि किन के लिए बड़ी खुशखबरी है। ये बड़ी खुशखबरी उन लोगों के लिए है जो कि लोन एप्लीकेशन वालों से लोन लिए थे और जो लोन एप्लीकेशन आरबीआई ऑथराइज नहीं है, एनबीएफसी ऑथराइज नहीं है, ऐसी लगभग ढाई सौ तीन सौ एप्लीकेशन से भी ऊपर होंगी जो कि आरबीआई एनबीएफसी ऑथराइज नहीं थी, ठीक है। तो अगर आपने ऐसी RBI authorisation non authorisation application से लोन लिया है तो आपको उसका पैसा वापस करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यही बता दिया आपको कैसे चेक करना है आपको ये एनबीएफसी रजिस्टर्ड है एप्लीकेशन या नहीं। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरीके से आप लोगों को अवेयर करता रहता हूँ, इसी तरीके से अपनी वीडियोस के माध्यम से जागरूक करता रहता हूँ। और गाइज़ अगर आप लोग चाहते हैं मैं आपके लिए ऐसे ही जानकारी लेकर के आता रहूँ तो आप लोग हमें सजेस्ट भी करते रहिएगा कि आप किस टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं, किस स्कैम के बारे में जानना चाहते हैं, किस स्कैम को हम एक्सपोज करें, तो क्लियरली आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताते रहिए। बाकी ये लोन एप्लीकेशंस का तो चल ही रहा है, इनको तो हम लगातार परमानेंटली एक्सपोज करते रहेंगे अपने स्तर से। और अगर आप कोई भी हमें एविडेंस भेजना चाहते हैं, कुछ भी जानकारी देना चाहते हैं हमें, तो बायो ईमेल आप हमें दे सकते हैं। हमारा मेल आईडी है JAI JANSHAKTI@hotmail.com। वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। Thank you so much.